Hello everyone, welcome back to my channel once again. मैं Pankaj Kumar इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ leetcode weekly contest 312 का थर्ड प्रॉब्लम, जिसका नाम है find good, all good indices. Okay, so इसी कॉन्टेस्ट का सेकंड प्रॉब्लम का लिंक आपको आई बटन पे आ रहा होगा। सो, ये क्वेश्चन आपको देखने में बिटवाइज एंड का लग रहा <clears throat> बट ये बिट मैनिपुलेशन से इसका कोई लेना देना नहीं है। तो मैंने उस वीडियो में आपको एक्सप्लेन किया ढंग से कि ये क्वेश्चन कैसे आपको एक रॉन्ग वे में ले जा रहा, ठीक है। तो अगर आपने क्वेश्चन को ढंग से नहीं समझा, उसको विजुलाइज नहीं किया, चीज़ों को पॉइंट आउट करके नहीं ऑब्जर्व किया, तो आप रॉन्ग डायरेक्शन में जाओगे एंड आप इस पर गलत अटेम्प्ट लोगे। तो आप देख लेना, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग थर्ड की बात करने वाले हैं, तो थर्ड क्वेश्चन पे मूव करते हैं। एंड ये क्वेश्चन उतना भी टफ नहीं है, ये सेकेंड क्वेश्चन से भी मुझे ज़्यादा इजी लगा, ठीक है। बट एक टॉपिक है प्रीफिक्स सम का कॉन्सेप्ट जो है, अगर आपको नहीं उसके बारे में पता है तो वो तब आपको ये क्वेश्चन जो है थोड़ा डिफिकल्ट लग सकता है, अदरवाइज ये क्वेश्चन आपको बहुत सिंपल इजी लगेगा, राइट। <clears throat> Question देखते हैं। यहाँ पे बोला गया है कि जीरो इंडेक्स्ड एरे है एक नम्स नाम का, जिसकी साइज एन है, और आपके पास एक पॉजिटिव इंटीजर के दिया हुआ है, तो नम्स एंड के आपको दिया हुआ है। तो हर एक इंडेक्स आई के लिए चेक करना है कि ये गुड होगा, ठीक है। अब जाहिर सी बात है यहाँ पे जो ये जो दिया है रेंज, ये ये कहीं ना कहीं इस पे सेटिस्फाई होगा, ठीक है। इसको देखते हैं। <clears throat> तो आई की क्या है कि आई अगर एक इंडेक्स है तो इंडेक्स के पहले के एलिमेंट और इंडेक्स के बाद का के एलिमेंट, तो पहले का के एलिमेंट जो है नॉन इंक्रीजिंग हो, मीन्स डिक्रीजिंग भी हो सकता, डिक्रीजिंग विद इक्वल, इक्वल के साथ पॉसिबिलिटीज बनती है इसकी, ठीक। एंड आगे की उसके बाद की आफ्टर, आफ्टर आई, तो आगे के के एलिमेंट जो हैं वो उसके नॉन डिक्रीजिंग ऑर्डर में हो, ठीक। तो जाहिर सी बात है, अब देखो मैं बोल रहा हूँ कि के इक्वल टू टू जो है, और उसके बाद क्या कर रहा हूँ मैं, किस एरे के किसी पर्टिकुलर आई की बात कर रहा हूँ, तो इस आई के बाद दो एलिमेंट और इस आई के पहले दो एलिमेंट, तो ये नॉन इंक्रीजिंग है, ठीक है, और ये नॉन डिक्रीजिंग है, होना चाहिए एटलीस्ट। मतलब देखो दो एलिमेंट से ज़्यादा उसे कोई उसको मतलब है, उसको दो ही तक का कवर करना, तो दो अगर है तो ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि ये जो आई होगा, ये आई होगा, उसके पहले अगर हम के जा रहे हैं तो एटलीस्ट आई की वैल्यू के तक तो होनी चाहिए, ठीक है। तो के की वैल्यू एटलीस्ट आई के होनी चाहिए, सॉरी आई की वैल्यू एटलीस्ट के होनी चाहिए, तो I should be greater than equal to K. और इसी तरह इसको अगर हम देखेंगे तो ये जो होगा less than N minus K होगा, ठीक है, यही चीज़ है, तो यही यहाँ पे आपको दिया हुआ है, राइट। देखो बस इतना ही था, अगर ये आपको समझ नहीं आ रही तो उसके लिए, ठीक। तो आपको बताना है कि जितने सारे जो आई हैं वो कौन-कौन से ऐसे आई हैं, कौन से कौन-कौन से ऐसे इंडेक्सेस हैं जहाँ पे बिफोर के एलिमेंट नन इंक्रीजिंग में है एंड आफ्टर के एलिमेंट नन डिक्रीजिंग में है, ठीक। तो ये आपको देखना है, <clears throat> ठीक है। ये हो गया, तो आपको बस यही देखना, और जितने भी ऐसे आई होंगे उन सबको इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको यहाँ पे रिटर्न करना है, ठीक। आप इसको जैसे थ्री टू पहले नहीं कर सकते, टू थ्री आपका बेस्ट है, तो आपको यहाँ पे इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको भेजना है, ठीक है। इस एग्जाम्पल को देख लेते हैं सबसे पहले, two triple one three four one, two triple one three and four and one. तो पर्टिकुलर अगर हम आई के इक्वल टू टू की बात कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है अब टू से हम देखेंगे, टू से यहाँ तक हमें देखना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ से आगे दो एलिमेंट पॉसिबल हैं, यहाँ से पॉसिबल नहीं है, तो जाहिर सी बात वही चीज़ हम देख रहे थे, ठीक है। तो हम लोग बात कर रहे हैं सॉल्यूशन के बारे में, राइट, ओके। तो देखो इस पोजीशन की बात कर रहे हैं तो ये पोजीशन के पहले ये दो एलिमेंट, ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, अगर इक्वल भी होते टू टू होते तो भी चलता, तो नन डिक्रीजिंग है, सॉरी नन इंक्रीजिंग है, तो ये चल गया, तो यहाँ पे सेटिस्फाई है हमारे पास, के इक्वल टू टू सेटिस्फाई हो रहा है यहाँ पे। इसके बाद के बारे में देखेंगे तो ये आपका जो है नन <clears throat> नन इंक्रीजिंग में है, नन डिक्रीजिंग में है, वो दिख रहा है आपको, तो ये चीज़ें हैं यहाँ पे, तो ये भी सेटिस्फाई है। सॉरी इस पोजीशन के लिए देख रहे हैं तो ये वाली चीज़ है, ये आपका सेटिस्फाई है। तो अगर दोनों पोजीशन सेटिस्फाई है तो इस इंडेक्स को हमने सेलेक्ट कर लिया, तो ये सिलेक्ट कर लिया टू। सिमिलरली इस पोजीशन के लिए देखेंगे तो सिलेक्ट सेटिस्फाई कर रहा, ठीक है, तो दोनों क्या होगा आपका सिलेक्ट हो जाएगा, राइट, ठीक है। यहाँ पर एक एक कम लिखा मैंने, तभी मैं सोचूं फोर वन कैसे होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो रही है, अब दोनों इंडेक्स सेटिस्फाई हो गए तो टू थ्री आपको जो है आपको रिटर्न करना है, थ्री टू रिटर्न नहीं करना, ठीक है, ये नहीं रिटर्न करना। <clears throat> सिंपल है इसके लिए। देखो ये आप एक ब्रूट फोर्स अप्रोच में क्या सोचोगे, हर एक इंडेक्स के लिए, इस इंडेक्स की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे था कि टू वन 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 अगर ऐसा कुछ है, तो आप इस इंडेक्स की बात कर रहे हो तो इसके पहले जो ये के इक्वल टू टू तक है और इसमें के इक्वल टू टू तक है, तो आप क्या करोगे, आगे चेक करोगे और पीछे चेक करोगे, ऐसा कुछ करोगे। तो हर एक इंडेक्स के लिए मुझे के पीछे जाना है और के आगे जाना है, ठीक है। और सेम ही चीज़ चेक करना कि ग्रेटर देन इक्वल टू है कि नहीं, लेस देन इक्वल टू है कि नहीं, वो हो रहा है तो काउंट प्लस प्लस करो, नहीं तो नहीं हो रहा तो उसको छोड़ दो।
इस चीज़ को आपको पता है एक न्यू कंसेप्ट जो डिफाइन किया गया है हमारे लिए, प्रीफिक्स सम। ये क्या करता है, अगर हमें जैसे कि सम फाइंड आउट करना है वन टू थ्री फोर फाइव, हम एक रेंज की बात करना, हर बार हम इस रेंज की बात कर रहे हैं, तो थ्री फोर जो है, अब थ्री फोर में अगर हम सम देखेंगे सेवन, तो हम जाहिर सी बात हम यहाँ से यहाँ पर दो बार गए, फिर और बार दो बार जाएंगे। ऐसे अच्छा है कि हम बीगो एन अप्रोच जो इसका होता है, हम prefixly one three and three three six four ten and fifteen. अब हम देखो इस, इस दो को निकालना है, तो हम क्या करेंगे, इसको शुरू से यहाँ तक लेंगे, जैसे हम यहाँ तक फु-, पूरा लिया तो इसका सम हो गया दस, ठीक है। और जब हम इसकी बात कर ये लेना तो हम यहाँ तक अगर घटा देंगे तो ये वाला बच जाएगा, तो इसका सम देखो क्या है थ्री, तो दस में तीन घटेगा तो सात होगा। ये आपका प्रीफिक्स सम हम लोग यूज करते हैं, means P, uh, P S of I जो होगा वो आपका P S of, uh, okay just, just P S of I minus one, जो पीछे वाला जितना अब तक सम हो चुका करंट एलिमेंट का सम, तो हम इस तरह का सम कैलकुलेट करते हैं प्रीफिक्स सम में। यहाँ भी कुछ इसी तरह का, ठीक है। तो हम इसी एग्जांपल से आपको बात करेंगे, two triple three, sorry triple one, two, uh, triple one, three four one. तो देखो किसी पर्टिकुलर इंडेक्स के लिए लेट सपोज हम यहाँ पे एरे रख रहे हैं, हमारा जो मान लो कि लेफ्ट ऐसा कुछ है, लेफ्ट में हम लोग अभी सर्च कर रहे हैं ना, लेफ्ट में क्या है आपके पास नॉन इंक्रीजिंग होगा, मीन्स डिक्रीजिंग या तो इक्वल, तो घट रहा है या तो इक्वल है तो चलेगा। तो पर्टिकुलर इस एलिमेंट पे भी है तो यहाँ पे है तो इसको छोड़ देते हैं, अभी तो कंपेयरिंग इस पे कुछ होगा नहीं तो यहाँ पे जीरो। इसके साथ देखेंगे दो कंपेयर दो एलिमेंट का होगा तो यहाँ पे कुछ नहीं है, तो ये ऐसा तो मानो ये सही भी है, तो आप चाहोगे तो एक रख सकते हो इसके लिए, तो उस केस में होगा, ठीक है। बट हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि अभी कुछ नहीं है तो अपना जीरो है, कहोगे ये वाला हो गया तो उसके लिए क्या करेंगे हम बाद में उसको के माइनस वन से कर लेंगे कंपेयर, ठीक है। अब देखो इससे ये कम है, कम है मीन्स अभी भी अपना जो, अ, नॉन इंक्रीजिंग फॉलो कर रहा है तो कर रहा है, तो यहाँ पे कर देंगे अपनी काउंटिंग वन। इक्वल है, जस्ट कंसेक्यूटिव एलिमेंट की बात करें तो ये एलिमेंट आएगा पिछले वाले चेक करेगा, इक्वल या तो लेस देन, इक्वल है चलेगा टू, फिर से ये इक्वल या लेस देन है, यस राइट चलेगा। हम क्या कर रहे हैं पिछले वाले प्लस वन, पिछले वाले प्लस वन, तो zero plus one, one plus one, one, uh, two plus one, three, ऐसा कुछ है, ठीक। तो जो पिछला अब तक हो रखा तो यही चीज़ चल रहा है। <clears throat> ये थ्री जो पिछले वाले से नहीं है तो यहाँ पे हमने कर दिया इसको जीरो। ये फोर इससे इंक्रीजिंग में है, अभी हम क्या कर रहे हैं डिक्रीजिंग चेक कर रहे हैं, तो जीरो यहाँ पे ये डिक्रीजिंग में, फिर वन। अब हम राइट में आएंगे, राइट में आया, अब हम यहाँ से इसको आगे लेकर, अब हमें नॉन डिक्रीजिंग मीन्स इंक्रीजिंग और आइदर इक्वल, मीन्स अगर हम देखें तो एक से ज़्यादा फोर है तो यहाँ पे आएगा, तो या तो इंक्रीजिंग या तो इक्वल, तो इंक्रीजिंग है चलेगा, यहाँ डिक्रीजिंग नहीं चलेगा, डिक्रीजिंग नहीं चलेगा, ये इक्वल है चल जाएगा, यहाँ पे इक्वल चल जाएगा, ठीक है।
Okay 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 I think यहाँ पे उल्टा मैंने चेक कर दिया इसको एक सेकेंड रुक जाओ। ठीक है ठीक है। हाँ तो इस केस में क्या हो गया? जैसे राइट वाला एरिया है। यहाँ पे अभी कुछ नहीं है। ये वाले पे, ये वाला जो है पिछले वाले से बड़ा है यानी ये नॉन डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग ऐसा कुछ होगा। या तो ये इक्वल हो पिछले वाले से, या तो ये बड़ा हो, इस वाले एलिमेंट की बात कर रहा ठीक है तो ये बड़ा है तो है। सॉरी ये छोटा होना चाहिए हाँ ओके। तो ये छोटा भी नहीं है तो इसको रहने देंगे फिर ज़ीरो। ये छोटा है, चलेगा, ठीक है तो ये वन हो जाएगा। उस केस में ये, फिर ये टू हो जाएगा, फिर ये ऐसा रहेगा थ्री और ये फोर एंड अगेन ये आ, इस केस में यहाँ पे ज़ीरो। अब देखो इस केस की बात करेंगे हम, ठीक है, यहाँ पे अगर हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे अगर हमने बात की ये वाले इंडेक्स की, यहाँ पे देखो इसके पहले तक में, यहाँ तक में, यहाँ तक में क्या इसकी वैल्यू वन या वन से ज़्यादा है के माइनस वन मैंने की, क्योंकि यहाँ मैंने ज़ीरो से शुरुआत किया था, ठीक है, तो के माइनस वन क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन इक्वल टू। अब हमारी रिक्वायरमेंट दो की या दो से ज़्यादा भी तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ग्रेटर देन हम ले लेते हैं, ठीक है, दो से ज़्यादा तो हमें क्या दिक्कत है, तो दो हो गया। तो अगर ये इसकी वैल्यू यहाँ पे वन है या वन से ज़्यादा है, और यहाँ पे भी देखेंगे तो लेफ्ट आई माइनस वन और राइट आई प्लस वन, अगर इसकी वैल्यू दोनों की के माइनस वन या वन से ज़्यादा है दोनों में, तो ये इंडेक्स काउंट होगा, तो ये इंडेक्स अपना आ गया। सिमिलरली इस वाले इंडेक्स की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे देखेंगे इसके पहले ये ज़्यादा है और इस केस में ये ये ज़्यादा, सॉरी यहाँ पे देखेंगे यहाँ ये ज़्यादा है, ठीक है, ये इक्वल है तो इक्वल है यहाँ पे चलेगा, तो टू और थ्री इंडेक्स आ गया, तो आपका दोनों इंडेक्स आ गया। अब उसके बाद आप कोई भी इंडेक्स देखोगे तो नहीं सेटिस्फाई कर रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि वन ज़्यादा था, इक्वल था, यहाँ पे टू है, तो हमारे पास दोनों चीज़ है, तो ये आपका दो इंडेक्स है जो होने वाला है। तो ये आई थिंक इसमें आपको प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम आपको थोड़ा सा इशू जो फेस कर सकते हो आप ये प्रीफिक्स वाले में। तो अगर आपको ये आता है तो वेल एंड गुड, आप बहुत जल्दी इसको कैचअप कर जाओगे इस क्वेश्चन को। बाकी इस क्वेश्चन में कुछ था ही नहीं, आपको सिंपली चेक करना। तो आप सिंपली क्या करोगे, हर बार आई माइनस के और आई प्लस के तक जाओगे, लेकिन वो चीज़ को रिड्यूस करना, उसमें आपको टी एल ई जाहिर सी बात आया ही होगा। अगर आप वीडियो को देख रहे हो तो आपको आया होगा टी एल ई, बट उस चीज़ को आपको करना है रिड्यूस, कम करनी है। अब टाइम को कम करना है मीन्स जो चीज़ बार बार कैलकुलेट हो रहा उस चीज़ को हमें कर देनी है मेमोराइजेशन से आपको जो है उस चीज़ को कम करना है। तब हमारा जो है बार बार कैलकुलेट ना हो तो हम सीधे वन बी को वन ऑपरेशन में किसी भी <clears throat> डिस्टेंस का फाइंड आउट कर लेंगे। तो कर लिया हमने यही चीज़, ठीक है, ओके। तो अब हम आपको कोड दिखाते हैं। तो कोड बेसिकली ये है, ठीक है, कोड में क्या है कि मैंने सबसे पहले एन फाइंड आउट कर लिया, साइज जो आपका है, आंसर आपका वेक्टर है जो मैं रिटर्न करूंगा। लेफ्ट एंड राइट है, इनिशियलाइज किया विथ ऑल वैल्यू एट जीरो। ठीक है, अब देखो फर्स्ट एलिमेंट से मैं सिलेक्ट चूज कर रहा हूँ और पिछले वाले को देख रहा हूँ। अगर पिछला वाला बड़ा या इक्वल है तो प्लस वन, अदरवाइज ये जीरो है, टूट गया यहाँ पे। ठीक है, ये पूरा ब्रेक डाउन हो गया, तो जीरो पे अब उसके बाद शुरू फिर होगा। सिमिलरली राइट वाला भी कैलकुलेट हो गया। ठीक है, अब देखो हर बार मैं एन माइनस वन को यहाँ पे नहीं रखना और यहाँ पे जीरो भी नहीं रखना, वो केस जीरो है, उसके बाद जो होगा वो सिलेक्ट हो रहा। अब चाहो तो इसको प्लस वन कर दो और यहाँ पे फिर प्लस वन, यहाँ पे वन वन करना होगा और यहाँ पे आपको के कर देना होगा, तो एक ही चीज़ है आपका, समझ रहे हो। एक वन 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 को मैंने रिड्यूस कर लिया। अब यहाँ पे वही चेक कर रहा हूँ, लेफ्ट माइनस वन जो है अब तक के उस, उस इंडेक्स के पहले तक का अगर कंटिन्यूअस के एलिमेंट आया होगा या के से ज़्यादा एलिमेंट आया होगा जो कि नॉन डिक्रीजिंग और ये जो राइट में आपको नॉन इंक्रीजिंग की जो जिसकी ज़रूरत है वो अगर है तो वो इंडेक्स को मुझे काउंट करना। तो ये इंडेक्स को मैंने पुश बैक किया। अब कहोगे कि इंक्रीजिंग वे में कर, करना था, तो चूंकि ये इंडेक्स मैं इंक्रीजिंग वे में ही ट्रेड कर रहा हूँ तो जो भी वैल्यू मुझे मिलेगी यहाँ पे इंक्रीजिंग वे में ही मिलेगी, तो मुझे फिर से उसको सॉर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, राइट। ठीक है, तो डायरेक्ट आपको आंसर यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, सो आई होप आपको क्लियर होगा। एंड अगर आपको डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ। एंड uh, अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल पे बने रहो, सब्सक्राइब कर लो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस क्वेश्चन का लिंक एंड कोड जो मैंने डिस्कस किया उसका लिंक, टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा, सब ज्वाइन कर लेना। ओके, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till now, bye bye.